आठ फरवरी को दिल्ली में विधानसभा चुनाव होने हैं और ऐसे में सभी पार्टियां चुनाव की तैयारियों में लगी हुई है। तो वहीं इससे पहले जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि बीजेपी को जो चुनाव मुश्किल लग रहे थे उसमें विरोधी खुश हो रहे थे और समर्थक तनाव में। amit shah ने कहा, ऐसे कई चुनाव आए जिनमें लगता था कि इस बार मामला फंसा हुआ है, लेकिन जब जब मेरे साइबर योद्धाओं ने लड़ाई की कमान संभाली, विजय हर बार narendra modi और बीजेपी की हुई है। इसके अलावा उन्होंने नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ शाहीन बाग में चल रहे विरोध प्रदर्शन पर भी टिप्पणी की। उन्होंने कहा, हम ऐसे दिल्ली चाहते हैं जो प्रदर्शन मुक्त हो, हर घर में जहां पर स्वच्छ पीने का पानी मिले, चौबीस घंटे बिजली उपलब्ध हो, बच्चों की अच्छी शिक्षा की सुविधा हो, झुग्गी झोपड़ी से मुक्त हो, अनाधिकृत कॉलोनी का नामो निशान न रहे, रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम हो, साइकिल ट्रैक हो, व्यवस्था जाम से मुक्त हो और कभी शाहीन बाग न हो। ऐसे दिल्ली चाहते हैं। बता दें आपको कि दिल्ली में विधानसभा चुनाव आठ फरवरी को मतदान होगा और ग्यारह फरवरी को मतगणना होगी और इसी के बाद ही पता चलेगा कि दिल्ली में किसकी सरकार होगी। आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। S P N nine news room से श्रुति की रिपोर्ट।